बाजवा साहब ने फरमाया है कि लोग हमारे ऊपर यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं, भारत के अंदर फौज के ऊपर क्रिटिसाइज नहीं करते। बाजवा साहब कोई खुदा दा ना लो।
और इंडिया में जो जनरल्स हैं वो आपकी आर्मी से दुगनी बड़ी, कई गुना बड़ी ताकतवर और ज़्यादा बड़ी प्रोफेशनल और ज़्यादा बड़ी फॉरवर्ड लुकिंग किस्म की मिलिट्री जो है उसको लीड करते हैं। लेकिन वो जनरल जितने हम्बल हैं और जिस तरीके से उनकी बैकग्राउंड है और जिस तरीके से वो आर्मी से रिटायर्ड होके तो बाहर आते हैं।
सीनियर मिलिट्री लीडरशिप को गैर मुनासिब अलकाबात से पुकारा गया।
जब आप इस तरीके से अपने मुल्क की दौलत को लूटेंगे और ये क्लियर है कि वो दौलत जहां कहीं से भी आती है वो दौलत आपके ओहदे के साथ मैच नहीं करती।
माने ये नब्बे हजार लोग आज तक मैंने जिंदगी में, मुझे बड़ा शौक है हिस्ट्री किताबें पढ़ना, मैंने किसी हिस्ट्री की किताब में आज तक नहीं पढ़ा कि नब्बे हजार लोगों ने इकट्ठे एक जगह पे हथियार डाल दिया आज तक in the history of warfare.
और हम हमें बैसाखियां क्यों चाहिए होती हैं जब पता होता है कि मैं दो नंबर हूं, मैं सीट पे बैठने का अहल नहीं हूं।
इस नाजुक मौके के ऊपर जब सारा पाकिस्तान लड़ रहा है, भारत के वो जो नॉर्दर्न कमांड के जनरल साहब हैं वो कह रहे हैं आज हमें अगर हुकूमत मौका दे तो हम तो जब आज़ाद कश्मीर को आज जो है वो कैप्चर कर लें।
पिछले दो दिन से लगातार पाराचनार के इलाके में अफगान फोर्सेस शेलिंग कर रही हैं पाकिस्तानी फोर्सेस पे।
तो पाकिस्तानी जवाब नहीं देते, क्या खाइफ हैं, डर गए हैं?
आप अपने बॉर्डर की तरफ देखें, आपके पड़ोस ने कहा है कि आप मिनटों की मार हैं।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। Hindustan special में आपका स्वागत है। दोस्तों, पाकिस्तान में इस समय अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। एक तरफ से अफगानिस्तान ने पाकिस्तान की नाक में दम करके रखा हुआ है और इस समय पाक अफगान सीमा पर तनाव चरम सीमा पर है, जिसकी वजह से अफगानिस्तान की तरफ से भी पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी खबर नहीं आ रही। पिछले दिनों अफगानिस्तान की तरफ से हुए एक हमले में पाकिस्तानी आर्मी के कई जवान मारे गए। दूसरी तरफ Pakistan media ये चर्चा कर रहा है कि लगातार भारतीय फौज की तरफ से धमकियां आ रही हैं। Indian army back to back Pakistan occupied Kashmir को कैप्चर करने की धमकियां दे रही है और लगता है कि इस बार उनकी पूरी तैयारी है कि वो कुछ ना कुछ जरूर करने वाले हैं। एक तरफ से Indian Army और दूसरी तरफ से अफगानिस्तान पाकिस्तान को सबक सिखाने को तैयार बैठे हैं और इससे बढ़कर पाकिस्तान के अंदर गृह युद्ध जैसे हालात बने हुए हैं और हर तरफ से ही पाकिस्तानी फौज को गालियां पड़ रही हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। Thank you so much.
इस नाजुक मौके के ऊपर जब सारा पाकिस्तान लड़ रहा है, भारत के वो जो नॉर्दर्न कमांड के जनरल साहब हैं वो कह रहे हैं आज हमें अगर हुकूमत मौका दे तो हम तो जब आज़ाद कश्मीर को आज जो है वो कैप्चर कर लें, कब्जा कर लें। तो इस सारी सिचुएशन में जहां पे सियासतदान लड़ रहे हैं, फौज माफिया मांग रही है, इंडिया धमकियां दे रहा है, how do you see the situation sir?
Cheema साहब, बाजवा साहब की स्पीच सिर्फ पचहत्तर साल लेट है। ये स्पीच उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर दी जाती तो अच्छा था कि एक नया स्टार्ट हो रहा था, मुल्क नए सिरे से बनता। अब ये आप बाजवा साहब, आपका इंस्टीट्यूशन जो है वो बजाय अब सियासी पार्टी को वो कहें अपना कथारसिस शुरू करें, आप अपने बॉर्डर की तरफ देखें।
आपके पड़ोस ने कहा है कि आप मिनटों की मार हैं। और दूसरा चीमा साहब, मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि आपने एक तो खुद ही फरमाया कि एक सियासी स्पीच थी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस एक तकरीर के अंदर उन्होंने सारा कुछ कन्फेशन कर लिया, सारा कुछ। उन्होंने अगर उनको देखा जाए कि सारी स्पीच क्या थी, उन्होंने कहा कि हम फैटफ से बचाते रहे हैं पाकिस्तान को, वो कहते हैं सऊदी अरब से रिलेशनशिप हम रखते हैं, इसका मतलब फॉरेन अफेयर भी सारा उनके हाथ में है। आप सात बिलियन पर हैं, भारत 600 बिलियन पर है आपका। और आपने खास कर खास बाजवा साहब ने सख्त ज्यादती की है फौज के साथ और पाकिस्तानी लोगों का मजाक उड़ाया। बाजवा साहब ने फरमाया है कि लोग हमारे ऊपर यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं, भारत के अंदर फौज के ऊपर क्रिटिसाइज नहीं करते। बाजवा साहब कोई खुदा दा ना लो, वहां पे मुल्क छह महीने में किसी को आप आप अपनी फौज से पूछे आर्मी चीफ का नाम बताएं तो वो नहीं बता सकेंगे इंडिया के आर्मी चीफ के बारे में। खान साहब पचहत्तर साल में से चालीस साल आपने पूरा मुल्क बहरिया टाउन और डिफेंस बना दिया है। मलिक रियाज के साथ आप सबका मेरा बस आप सब जो रिटायर होता है जनरल मलिक रियाज के पास जाता है, जो डिपार्टमेंट आप आप मुझे ये बताएं आप किस तरह अपने आप को जुदा कर सकते हैं, क्योंकि हर डिपार्टमेंट के अंदर आपका रिटायर ब्रिगेडियर जनरल बैठा होता है। इस वक्त अगर देखा जाए ना पाकिस्तान इस चीज को अफोर्ड कर सकता है, ना सियासतदानों को पता है कि हमने कहां जाना है। सरहदों के ऊपर इस वक्त आवाज आ रही है कि we are ready to take the Pakistan occupied Kashmir. 25 crore लोगों का ना कोई मुस्तकबिल है और आपका भी कोई मुस्तकबिल नहीं है, क्योंकि फौजें तो तैयार हो। अब, अब आपने जो जिस कोड का दिया है आपने रेफरेंस, उनका मैं नाम भी बता देता हूँ, जो नॉर्दर्न आर्मी कमांड के अपेंद्रा उनका नाम है, अपेंद्रा देवदी उनका नाम है, उन्होंने जिन्होंने स्टेटमेंट दी है, उन्होंने कहा we are ready, we are waiting for the signal, it is a matter of signal, we can take Pakistan occupied Kashmir within very short period time. और ये दूसरी स्टेटमेंट है, पहले उनके डिफेंस मिनिस्टर साहब पहले ही पिछले दो हफ्ते पहले स्टेटमेंट दे चुके थे, जे चुके बाजवा साहब इन स्टेटमेंटों का भी जवाब दे देते उसी स्पीच के अंदर, बहुत अच्छा होता, क्योंकि हमारे जैसे लोग अब आज परेशान हैं कि what is the future of Pakistan.
क्यों नहीं जवाब देते तारड़ साहब? डिफेंस मिनिस्टर बोला है, अमित शाह बोला है, नरेंद्र मोदी कारगिल में जाके बोलते हैं, अभी उनके नॉर्दर्न जो कमांड के जो जनरल साहब बोलते हैं, क्यों पाकिस्तानी जवाब नहीं देते? क्या खाइफ हैं, डर गए हैं, या कि आप समझते हैं कि मसरूफ हैं पॉलिटिकली?
Bajwa Cheema साहब, चीमा चीमा साहब डिफेंस और बहरिया के प्लाटों से ऊपर सोच जाए तो तब हो। पचहत्तर साल जलीलो ख्वार हुई है कौम, पचहत्तर साल का। आप अपना बजट देखें आर्मी का जरा, आप अपनी आप बिजनेस के अंदर इन्वॉल्वमेंट देखें, डॉक्टर आयशा की किताब पढ़ें, वो जो मिलिट्री इंक है, पढ़े।
तारड़ साहब, पचास साल गुजर गए, आज भी हम बांग्लादेश की जस्टिफिकेशंस दे रहे हैं। ये मसला वंस फॉर ऑल सेटल क्यों नहीं हुआ पाकिस्तान में, इसके ऊपर तो बताएं।
बाजवा साहब, बाजवा साहब आपको बताना चाहिए था आज कि यहाँ पे वाशिंगटन डीसी में कांग्रेस में दो कांग्रेसमैनों ने बिल पेश कर दिया है कि आपने आपने जेनोसाइड किया था, और आज आपने कह दिया कि सिर्फ चौंतीस हजार वहां पे फौजी थे, बाकी सारे तो कहना बाकी तो जानते नहीं सर, और वो भी फौज पुलिस में थे क्योंकि शार्ट हो गए थे लोग। माने ये नब्बे हजार लोग, आज तक मैंने जिंदगी में, मुझे बड़ा शौक है हिस्ट्री किताबें पढ़ना, मैंने किसी हिस्ट्री की किताब में आज तक नहीं पढ़ा कि नब्बे हजार लोगों ने इकट्ठे एक जगह पे हथियार डाल दिया आज तक। In the history of warfare, in the history of of the fights and wars, मैंने सेकंड वर्ल्ड वार को जबानी याद कर दिया। मैंने नब्बे हजार लोग, चाहे हथियार उनके पास थे या नहीं थे, इकट्ठे मेरे पास लेट जाना मैंने आज तक जिंदगी में। और किस खूबसूरती से आज चीमा साहब ने, बाजवा साहब ने फरमाया, ਕਹਿੰਦਾ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਸਾਂ। ਇਹ ਬਾਜਵਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ।
और इंडिया में जो जनरल्स हैं वो आपकी आर्मी से दुगनी बड़ी, कई गुना बड़ी ताकतवर और ज़्यादा बड़ी प्रोफेशनल और ज़्यादा बड़ी फॉरवर्ड लुकिंग किस्म की मिलिट्री जो है उसको लीड करते हैं। लेकिन वो जनरल जितने हम्बल हैं और जिस तरीके से उनकी बैकग्राउंड है और जिस तरीके से वो आर्मी से रिटायर्ड होके तो बाहर आते हैं, तो आप गुज़श्ता बीस साल के जर्नलों का ज़रा डेटा तैयार करें और उसको हमारे जर्नलों के सामने जो है वो आप हैं कंपेयर करें तो वो क्या कहाँ पे रहते हैं, वो उनका जो बड़े से बड़ा जो है वो फन खान किस्म का जर्नल आप कह लें तो वो ज़्यादा से ज़्यादा एक फ्लैट में रह रहा होगा रिटायरमेंट के बाद। फ्लैट का मतलब होता है वो वेरी हम्बल किस्म के जो फ्लैट होते हैं वो आठ दस मंजिला इमारतों के अंदर जो है उसमें, जिसमें कि हमारे जर्नलों पे अगर ये इल्ज़ाम कहीं ना कहीं एक फ़ीसद भी दुरुस्त है कि जजीरे खरीदते हैं तो कहाँ जनाब ये और कहाँ वो, तो जब आप इस तरीके से अपने मुल्क की दौलत को लूटेंगे।